मेरे जैसे बहुत से लोग आपको आते जाते ज़रूर दिखते होंगे, पर अक्सर हम उन्हें अनदेखा करके निकल जाते हैं। इस भागती दौड़ती ज़िंदगी में कहाँ किसे फुर्सत है कि रुके, ठहरें। खैर, आज तो आपको रोक ही लिया है। कुछ समय हमारे साथ भी बिता लीजिए, फिर चल पड़ेंगे साथ साथ क्यों, चौंक गए? भला मैं आपके साथ कैसे? घबराइए मत, चल सकूँगा। आपसे आगे नहीं तो ज़्यादा पीछे भी नहीं।
Anil Bhardwaj, phone number nine one six two three two three four seven. एक मिनट मैं चेक कर लूँ ठीक से रिकॉर्ड हो गया क्या नहीं।
Forty nine.
Nine one six two three two three four seven, ठीक है, हाँ right, Okay.
Alt tab. JAWS.
Off.
Alt tab. Left Windows. Start menu. P. Up. Windows Explorer. Enter. Leaving menus. JAWS. Level 2. Hard disk left parent Z colon right parent opened.
Know it, teach it and learning will automatically come. एक चीज़ को जानिए, औरों के साथ उसे शेयर कीजिए, वो अपने आप आपके जीवन में उतर जाएगी। यही मेरे जीवन का आदर्श रहा है और इसी का मैंने अनुसरण किया है। आज मैं एक मुकाम पर हूँ। जानते हैं कैसे हुआ यह सब संभव? मेरी दृष्टि खोना मेरे लिए एक चुनौती बनी और इस चुनौती पर विजय प्राप्त करने का संकल्प मेरे लिए एक शक्ति का स्रोत। अब तक मेरा परिचय तो मिल ही गया होगा। मैं अश्विनी कुमार अग्रवाल और यह संस्था है national association for the blind. जद्दोजहद, संघर्ष का एक लंबा सफ़र तय किया है मैंने। याद है मुझे जब मैं छोटा था, यही कोई बारह तेरह साल का रहा होऊंगा।
स्कूल में था, काफ़ी खेलता था।
ना मैं देवल ना मैं मस्जिद ना काबे कैलाश में, ना तो कोनो क्रिया कर्म में, ना ही जोग बैराग में।
पढ़ने में भी भरपूर रुचि थी।
खोजी होए तो तुरत ही मिले हो पल भर की तालाश में।
ज़िंदगी अपनी रफ्तार से चल रही थी, पूरी तरह बेखबर, विद्यालयी जीवन के रंगों से सराबोर। तब क्या पता था कि ये रंग धीरे धीरे धुंधले होते जा रहे हैं। खेलता था तो बॉल ठीक से नज़र नहीं आती थी। तभी मुझे लगा कि मेरी दृष्टि में कुछ समस्या है।
स्वातंत्र गर्व उनका जो नर फाकों में प्राण गवाते हैं, पर नहीं बेच मन का प्रकाश रोटी का मोल चुकाते हैं।
सत्येंद्र, वो क्या लिखा हुआ है?
फाकों में।
क्या बात है बेटा?
मैम कुछ नहीं।
वो क्या लिखा है?
फाकों में प्राण गंवाना।
उसके बाद क्या लिखा हुआ है?
रोटी का मोल।
अश्विनी, क्या बात है बेटा?
मैम, ठीक से बोर्ड दिखाई नहीं दे रहा।
बोर्ड दिखाई नहीं दे रहा? आप आगे आ जाइए।
बोर्ड ठीक से नज़र नहीं आता था तो सीट आगे कर दी गई। नवीं कक्षा में था मैं।
मैम, अभी भी बोर्ड धुंधला दिखाई दे रहा है।
अभी भी बोर्ड धुंधला दिखाई दे रहा है? क्या इससे पहले भी कभी ऐसी समस्या आपके साथ हुई? तो फिर आप आज ही अपने मम्मी या पापा के साथ डॉक्टर के पास ज़रूर जाइए।
फिर शुरू हुआ कई तरह के टेस्ट और इलाज का एक लंबा सिलसिला।
जो आपका हमने सारा टेस्ट करा है उस सबको करने के बाद हमें ये पता चला है कि आपके पर्दे के अंदर तकलीफ़ है। आँखों का जो पर्दा होता है जिसको हम रेटिना कहते हैं, वो रेटिना आपका पूरी तरह से डेवलप्ड नहीं है। उसके कारण जो पर्दे की ये डिजीज़ है जिसको हम नाम देते हैं रेटिनाइटिस पिगमेंटोजा, आपकी फील्ड ऑफ विजन जिसको आप देखने की जो विजन है उसको थोड़ा कंस्ट्रिक्ट होना, एक कहना कि ट्यूबुलर विजन बनना, कि आपको ऐसे लगना कि आप सिर्फ थोड़े से एक ट्यूब में से देख पा रहे हैं। ये डिजीज़ एक प्रोग्रेसिव डिजीज़ है, धीरे धीरे ये आगे बढ़ती है और इसका एंड रिजल्ट इतना तक भी हो जाता है कि आपको आखिर में देखना भी बंद हो सकता है।
यह स्थिति बहुत दिन तक रही। एक मध्य स्थिति थी जहाँ मैं पूरी तरह दृष्टिवान भी नहीं था और दृष्टिहीन भी नहीं था। लोग अक्सर एक ऑब्जेक्ट दिखाकर प्रश्न पूछते थे, कितना दिखता है? वह हमेशा यही जानना चाहते थे कि कितना देख सकता हूँ मैं? इन चीज़ों से मैं बहुत इरिटेट हो जाता था। जैसे वैसा ही हुआ, यदि कोई किसी व्यक्ति से पूछे, आप अपने बच्चों को कितना प्यार करते हैं? बड़ा कठिन है इसका आंकना, बताना किसी को कि कितना दिखाई पड़ता है।
भाई साहब ये बस का नंबर ठीक लिखा हुआ है।
क्यों भाई अच्छे घर के दिखते हो पढ़े लिखे नहीं हो क्या?
क्यों बन रहे हो भाई? भैया बन नहीं रहा हूँ ठीक से दिखाई नहीं देता।
आपको वो पेड़ दिखाई दे रहा है और वो खंबा दिखाई दे रहा है।
मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? उधर रास्ता।
यूँ ही समय गुजरता रहा। मैं कॉलेज तक आ गया। लोग मेरी बेबसी पर शक करते थे, विश्वास नहीं करते थे। कुछ मदद भी करते, पर फिर भी मुझे अंदर ही अंदर बहुत घुटन होती थी, बेहद घुटन।
समझ में नहीं आ रहा है कि अश्विनी से क्या काम कराया जाए। तुम लोग बोलो ना भाई कुछ।
मेरे ख्याल से अश्विनी भैया के लिए एक दुकान ही सही रहेगी।
हाँ, परिवार काफ़ी सपोर्टिव था।
हाँ दुकान वाला आइडिया तो अच्छा है, लेकिन किस चीज़ की दुकान?
उन्होंने मेरी समस्या को तो समझा, मेरे सपनों को शायद नहीं।
क्या सोचा?
सोचा कि दुकान खुलवा दी जाए, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
कैसी दुकान?
जैसे ये लोग तो कह रहे हैं कि केमिस्ट की दुकान खुलवा दें, लेकिन उसमें एक ही डर है कि कहीं कुछ गलत दवाई दे बैठा ना तो सब गड़बड़ हो जाएगा।
कुछ और सोचो।
सब मेरे लिए रोज़गार कैसा हो, क्या हो, इस पर चर्चा करते, पूरे
तो आयरन ट्रेड का काम भी अच्छा है।
नहीं, कभी चोट वोट लगवा ली तो?
कंसर्न के साथ,
फिर तुम बोलो ना क्या किया जाए।
ताकि मेरा भविष्य सुरक्षित हो सके।
देखो, मेरी बात मानो, वो इसका दोस्त है ना, जिसके पास ये जा रहा था, टेंट हाउस वाला, वही काम करवाता है।
हाँ हाँ हाँ।
मेरा भविष्य, मैं क्या चाहता हूँ, शायद मुझसे ज़्यादा इस बारे में और लोग चिंतित थे।
इसने देखा भी है, उसमें कोई नुकसान नहीं है, कोई परेशानी नहीं है।
यही ठीक रहेगा।
सब कुछ था, लेकिन फिर भी ना जाने क्यों लगता था कि मुझ पर किया गया खर्च मान लो एक बोझ सा हो। साधारण बच्चों पर लगाई गई पूंजी किसी ना किसी प्रकार से लौट ही आएगी, किंतु दृष्टिहीन या एक विकलांग बच्चे पर किया गया खर्च पता नहीं लौट कर आएगा या नहीं, एक शंका सी बनी रहती है। अभिभावक या समाज दृष्टिहीन बच्चों या विकलांग बच्चों पर खर्च करना वाइज डिसीजन नहीं मानता। समाज में बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनका, जिनकी पहुँच एक सपोर्ट सिस्टम तक नहीं है और आवश्यकता है कि हम समाज के अंदर ऐसे सपोर्ट सिस्टम को उन तक पहुंचाएँ जिससे वो आने वाले समय में एक निर्भर व्यक्तित्व ना होकर एक आत्मनिर्भर व्यक्तित्व बन सकें। कई सरकारी योजनाएँ हैं जिनका लाभ National Association for the Blind जैसी अनेक संस्थाओं द्वारा जो दृष्टिहीन बच्चे हैं उनकी शिक्षा के लिए पहुंचाया जाता है।
मेरे माता-पिता को ऐसी संस्थाओं के संपर्क में ना आने के कारण इन योजनाओं के बारे में ज़्यादा ज्ञान नहीं था।
मुझे लगता था पता नहीं लोग मेरे बच्चे की समस्या को समझ पाएँगे या नहीं, उसके साथ कैसा व्यवहार करेंगे। एक डर सदा मन में रहता था।
मुझे तो इसके भविष्य के प्रति डर और चिंता रहती थी, क्योंकि इन सब योजनाओं के बारे में हमें कुछ पता ही नहीं था।
बस अपनी ही चिंताएँ थी। ऐसा लगता था कुछ ठोस कदम होने चाहिए।
मैं किशोर था। यह मैंने सोच ही लिया था कि मैं अपनी पढ़ाई जारी रखूँगा, किसी भी सूरत में उसमें ब्रेक या उसमें किसी प्रकार का विघ्न नहीं आने दूँगा। कठिनाइयों का अंबार मेरे सामने लगा था। कैसे इतना सारा पढ़ा जाएगा, कौन मेरे नोट्स बनाएगा, किस तरह से मैं एग्जामिनेशंस दूँगा। परेशानियाँ ही परेशानियाँ चारों ओर नज़र आ रही थी। किंतु परेशानियों से घबराने का मैंने निश्चय कर लिया था कि इनसे घबराना नहीं है और इनके सॉल्यूशंस खुद ढूँढने हैं। एक एक कर मैंने अपने परेशानियों के सॉल्यूशंस ढूँढने शुरू करे। नोट्स लेने के लिए मैंने टेप रिकॉर्डर द्वारा क्लासेस में नोट्स बनाने शुरू किए। घर में शाम को बैठकर उनको पुनः दूसरे कैसेट में रिकॉर्ड करता था। इकोनॉमिक्स के अंदर कई डायग्राम्स थे। उन डायग्राम्स को समझने के लिए मैंने अपने साथियों से रिक्वेस्ट करी कि वो मेरे हाथ पर वो डायग्राम अपनी उंगलियों से ड्रॉ करें, मैं उनको इमेजिन कर लेता था। और इतना लेसन्स पढ़ने की एक जो समस्या थी उस तरह से कि मैं, मेरे में समझ की क्षमता काफ़ी थी, डिस्कशंस करता था, काफ़ी सुनता था और कोई भी लेसन्स मिस नहीं करता था। मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद मास्टर्स इन बिजनेस इकोनॉमिक्स में एडमिशन्स लिया दिल्ली यूनिवर्सिटी में। अब तक किसी भी दृष्टिहीन व्यक्ति ने इस कोर्स नहीं किया था, मैं पहला व्यक्ति था। और मैंने यह उनसठ प्रतिशत अंक के साथ अपना पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट किया और एक साथ कई फ्रंट पे काम करता था। मुझे एक धुन सवार थी कि मैं अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकूँ। मेडिकल जर्नल्स और मेडिकल एनसाइक्लोपीडियाज की रीडिंग करवाता था। ये बात का मुझे ज्ञान था कि विदेशों में तरह तरह के उपकरण बनाए जा रहे हैं जिससे कि दृष्टिहीन व्यक्ति अपने सभी काम स्वावलंबी तरीके से, एक इंडिपेंडेंट तरीके से खुद कर सके। एक पेन के बारे में मुझे मालूम पड़ा, वो करीब पाँच या सात डॉलर का था। उस पेन के अंदर आगे एक लाइट लगी रहती थी और जब कम रोशनी के अंदर वो थोड़े से एरिया जहाँ पर हम लिख रहे हैं ठीक उस पर फोकस करती थी वो लाइट, तो इसके सहायता से जो मेरी रही सही थोड़ी सी आँखों की रोशनी थी उसका इस्तेमाल करते हुए मैं उसका लेटर्स लिखना, पेपर्स लिखना, इन सब के बारे में इस्तेमाल करता रहा। किंतु धीरे धीरे जैसे मेरी दृष्टि पूरी तरह खो गई तो उस पेन का भी लाभ मुझे खास नहीं मिल सका। जब भी कहीं डिस्कशंस होती थी तो लोग अक्सर मेरे पास आते थे या कोई बात होती थी तो वो मेरे से जब पूछते थे और मैं जो उनको जवाब देता था तो उससे वो काफ़ी प्रसन्न होते थे और उन्हें बहुत अच्छा लगता था। और अक्सर कभी ऐसी स्थिति होती थी या दो लोग बात कर रहे हैं, अगर उनमें कोई डिस्प्यूट हो जाता था तो वो कहते थे कि क्यों ना हम अश्विनी से जाकर पूछते हैं, उसको इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन ज़रूर होगी। और लोग, मैं कई बार ओवर here किया लोगों को कि वो कहते थे कि क्यों ना इंसाइक्लोपीडिया से पूछे, तो अच्छा लगता था। लेकिन वास्तविकता से जब मेरा दो चार हुआ तो मन बहुत ही उदास हुआ, क्योंकि अक्सर जहाँ मैं जाता था इंटरव्यूज़ देने के लिए सभी लोग मेरे सफलताओं की बहुत तारीफ़ करते थे, लेकिन उन्हें समझ नहीं आता था कि वो किस प्रकार से मेरी जो क्षमताएँ हैं उनका इस्तेमाल कर सके। और मुझे लगा कि उनमें जानकारी की बहुत कमी है और एक तरह का रिस्क लेने को वो बिल्कुल तैयार नहीं है।
आपका बायोडाटा बहुत अच्छा है, पर देखिए अश्विनी जी, यहाँ पर काम कुछ अलग तरह का है।
सर मुझे एक मौका दीजिए प्लीज़। कुछ नहीं होगा राजीव, देख लिया ना?
अश्वनी, ऐसे मायूस होगे तो कैसे काम चलेगा?
मुझे पता था राजीव, ये होना ही था। सहानुभूति तो सब दिखाते हैं, पर काम देते वक्त
ऐसा नहीं सोचते, काम मिलने में थोड़ी मुश्किल आती है।
पर ऐसा मेरे ही साथ क्यों होता है, या कह लो हम जैसे लोगों के साथ?
एक बात कहूँ अश्वनी, तुम ऐसी संस्थाओं में अप्लाई क्यों नहीं करते जो विशेष रूप से इसी क्षेत्र में काम कर रही हैं?
यानी पहले से मैं हैंडीकैप हूँ और अप्लाई भी करूँ तो ऐसी ही संस्थाओं में, यानी सामान्य दुनिया में मेरे लिए कोई जगह नहीं।
ऐसा, ऐसा नहीं है, कोशिश तो जारी रहेगी, तुम अप्लाई करके तो देखो।
ठीक है।
फिर मैंने ब्लाइंड रिलीफ एसोसिएशन को अप्रोच किया। मन में हिचक तो थी। वहाँ मेरी मुलाकात एक बहुत सहृदय अधिकारी से हुई।
अश्विनी, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। देखो बेटे, मेरे कहने का बुरा मत मानना।
बुरा क्या मानना सर, हम हैंडीकैप्स को बुरा मानने का अधिकार ही कहाँ है।
अश्विनी, इस हैंडीकैप शब्द का दोबारा इस्तेमाल मत करना।
जी
जानते हो, तुम खुद को बना रखा है हैंडीकैप।
जी
ब्रेल जानते हो?
सर। नो सर।
तुम्हारा पहला लक्ष्य है ब्रेल सीखना और दूसरा ओरिएंटेशन इन मोबिलिटी।
तो कल से शुरू करें सर?
कल से क्यों, आज से ही ब्रेल और मोबिलिटी स्किल्स, ये दोनों तुम्हारी दो आँखें होंगे।
Persons. Period. Space.
Expert की एडवाइस मान मैंने ब्रेल सीखी और मोबिलिटी की ट्रेनिंग ली। उसके बाद मैंने विभिन्न उपकरणों के बारे में भी अच्छे से अपने स्किल्स एक्वायर किए। टाइपिंग खूब मन लगाकर सीखी। टाइपिंग के बाद मैंने टॉकिंग कैलकुलेटर का प्रयोग, ब्रेलर का प्रयोग, जिससे कि ब्रेल के जो मटेरियल तैयार करना बहुत तेज़ी से हो सका। कंप्यूटर्स का प्रयोग भी मैंने सीखा। इन सब उपकरणों का मैंने खूब प्रयोग किया अपनी एजुकेशन पर। बैंक के अंदर, बैंक की सर्विस जैसे मैंने ज्वाइन करी तो उसके अंदर जो प्रमोशन के एग्ज़ामिनेशंस होते हैं, सी आई बी का एग्ज़ाम होता है, जिसके अंदर कई लोगों को करने में कई कई साल लग जाते हैं और कितने ही मेहनत, कई कई अटेम्प्ट्स करने के बाद उनके होते हैं। मैंने वो सभी के सभी पेपर्स एक अटेम्प्ट में पूरे ऑल इंडिया लेवल पे टॉप करते हुए क्लियर किए, जिसके लिए मुझे कैलकाटा बैंकर्स एसोसिएशन अवार्ड मिला। ये सब चीज़ें संभव हो सकी क्योंकि मैंने अपने सारा ध्यान अपनी एबिलिटीज़ को, अपनी जो क्षमताएँ हैं उनकी ओर पूरा का पूरा एनर्जीज अपना ध्यान उस पर लगा दिया। जो साइटेड पर्सनस हैं उनके लिए बहुत एवेन्यूज़ अवेलेबल हैं और समय के साथ साथ जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है हमारे लिए भी नए नए एवेन्यूज़ खुलते चले जा रहे हैं। मैं चाहूँगा जो व्यक्ति दृष्टि खो देता है, मैं अक्सर अपने बच्चों से कहता हूँ कि जो इंस्टीट्यूट में बच्चे पढ़ रहे हैं कि आप अधिक से अधिक अपनी क्षमताओं को बढ़ाएं, टाइपिंग सीखें, मोबिलिटी की ट्रेनिंग अच्छे से लें, जो उसमें क्लूज़ बताए जाते हैं उनको बहुत अच्छे से सीखें।
और तभी मेरी मुलाकात संगीता से हुई।
और कैसा रहा दिन आज तुम्हारा?
बहुत अच्छा लेकिन बहुत टायरिंग और
जी हाँ, संगीता बनी मेरी हमराह, मेरी
रियली मतलब कैसा?
आपका कैसा रहा?
बहुत अच्छा दिन रहा और प्रॉब्लम्स तो आ रही हैं हमारे टीचर्स आजकल।
हम कदम।
एडमिशन्स चल रहे हैं।
कुछ स्कूल्स में हमारी टीचर्स गई थी तो वहाँ के जो प्रिंसिपल्स हैं वो काफ़ी अप्रीहेंशंस उन्होंने शो करी।
हम्म। हम्म वही उसी तरह के कि बच्चा अगर रहेगा हैंडीकैप बच्चा होगा तो दूसरे बच्चों के पेरेंट्स को ऑब्जेक्शन आएँगे उनके।
हाँ, एक ये थी और भी तरह की तरह तरह की वो स्पोर्ट्स में कैसे भाग लेंगे, वो एग्जामिनेशन किस तरह से देंगे, ये नहीं हम कई स्कूल्स में इंटीग्रेशन लागू कर रहे हैं और गवर्नमेंट स्कीम है उसके सपोर्ट के थ्रू और एनजीओ का सपोर्ट है, अदर थिंग्स हैं, तो वो अब सब चीज़ें करीब उपलब्ध हैं।
और हाँ हम्म करेक्ट। हम्म
जो इक्विपमेंट एजुकेशन के हैं वो भी अवेलेबल हैं, ब्रेल बुक्स अवेलेबल हैं, ऑडियो कैसेट्स अवेलेबल हैं और सबसे बढ़कर जो आपके टीचर्स हैं जब वो इस उसमें सोचने लगते हैं कि हाँ हम एक दृष्टिहीन बच्चे को भी पढ़ाना है, तो उसको जब सोचने लगते हैं किस तरह से समझाएं जाए कॉन्सेप्ट, तो नए नए आइडियाज़ आते हैं।
हम्म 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 हाँ।
बहुत कम है जो डिफरेंट है, बहुत ज़्यादा है जो सिमिलर है।
हम्म जो सिमिलर है।
लेकिन थोड़ा समय लगता है जहाँ पे इंटीग्रेशन हो रहा है। और एक घटना आपको याद है?
मैडम, अमन के माता पिता हैं जो आपके स्कूल में नाइन्थ क्लास में पढ़ता है।
स्कूल में बच्चे को आप रखना क्यों नहीं चाहते?
बहन जी, मैं आपकी समस्या अच्छी तरह समझ रही हूँ। मुझे सहानुभूति भी है, लेकिन मैं मजबूर हूँ।
परंतु
मैडम, पीटीए मीटिंग में जो अभिभावक आते हैं उनको हमें ही झेलना पड़ता है। उनकी शिकायत ये होती है कि क्लास में जो अक्षम बच्चे होते हैं, जैसे इनका ही बेटा है, हमको उन उसके तरफ ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। नतीजा ये होता है कि हमारा रिजल्ट भी इतना अच्छा नहीं हो पाता है जितना हम करना चाहते हैं।
उसके बाद फॉलोअप किया था और हमने कन्विंस किया था और अब बच्चा वो बहुत अच्छे से इंटीग्रेट हो गया है। डिसेबिलिटी बाधक नहीं होती, वो एक नया चैलेंज देती है। और जब टीचर्स से अच्छा कोई मेरे ख्याल से नहीं हो सकता संसार में जो चैलेंज ले। हमारा ध्यान ज़्यादातर इस ओर रहता है कि क्या हमारे पास नहीं है। आवश्यकता इस चीज़ की है कि क्या हमारे पास है। ईश्वर ने जो हमें एक सोचने की क्षमता दी है, एक कर गुजरने की जो क्षमता दी है, उसका यदि हम बैठकर इस्तेमाल करें तो हम वास्तव में दृष्टिहीन या मूक या बधिर या किसी प्रकार का भी बच्चा है, उसके लिए एक ड्रीम क्रिएट कर उसको उस और लगा दें तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि वह एजुकेट किया जा सकता है, इंटीग्रेटेड सेटिंग में एजुकेट किया जा सकता है और इंक्लूसिव सेटिंग में एजुकेट किया जा सकता है।